गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to online class, class third, subject M S. देखिए आपका चैप्टर टू चल रहा था, इसके मैंने बड़े मीनिंग आपको भेज दिए थे। देखिए चैप्टर टू का नाम है Hardworking Boy, यानी परिश्रमी लड़का। ठीक है, तो देखिए इस कहानी को पढ़ते हैं हम। देखिए Ishwar Chandra Vidyasagar was a great man. Ishwar Chandra Vidyasagar एक महान व्यक्ति थे, एक ग्रेट टीचर और एक महान अध्यापक एंड ए रिफॉर्मर और एक समाज सुधारक थे। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी एक महान व्यक्ति, एक महान टीचर और एक समाज सुधारक थे। वन डे, एक दिन, he was going somewhere on foot, वह कहीं जा रहे थे, ऑन फुट पैदल। एक दिन वह कहीं जा रहे थे, ऑन फुट मीन्स पैदल। ऑन the way, रास्ते में, he was stopped by a small poor boy. On the way, रास्ते में, he was stopped, वह रोक लिए गए, by a small poor boy, एक छोटे गरीब लड़के के द्वारा, यानी उन्हें एक छोटे गरीब लड़के ने उन्हें रोक लिया। His clothes were torn and his hair were tidy, उसके कपड़े वर टॉर्न फटे हुए थे, एंड his hair were untidy, और उसके जो बाल थे वो अस्त व्यस्त थे, यानी अनटिडी में असमय थे, गंदे थे उसके बाल। He stood before Vidyasagar with folded hands and said, Babu give me one paisa. He stood before Vidyasagar, वह विद्यासागर जी के सामने खड़ा हो गया, विद फोल्डेड हैंड्स हाथ जोड़कर, एंड सेड और उनसे कहा, बाबू गिव मी वन पैसा, बाबूजी मुझे एक पैसा दे दो। Vidyasagar looked at the boy, Vidyasagar ji ने लड़के की तरफ देखा, एंड his heart और उनका जो हृदय था, वाज फिल्ड विद पिटी, दया से भर गया। विद्यासागर जी ने जब बच्चे के उस लड़के के तरफ देखा तो उनका जो हृदय था वो दया से भर गया। He said, उन्होंने कहा, I can give you two paise, मैं तुम्हें दो पैसे दे सकता हूँ, बट लेकिन you must first tell me, लेकिन तुम मुझे पहले यह बताओ, what you will do with them, तुम इनके साथ क्या करोगे। यदि मैं यदि मैं आपको दो रुपये दो पैसे दे देता हूँ, दो पैसे, तो आप उन दो पैसों के साथ क्या करोगे। तो देखिए, with one paisa I will buy food for my old mother. With one paise, एक पैसे के साथ, I will एक रुपये एक पैसे से, I will buy food मैं खाना खरीदूंगा, फॉर my old mother अपनी बूढ़ी माँ के लिए। The boy answered, लड़के ने आंसर दिया, उत्तर दिया, एंड विद the other और दूसरे के साथ, I will buy groundnuts to sell and earn some profit, और दूसरे पैसे से I will buy मैं खरीदूंगा ग्राउंडनट्स मूंगफली, मूंगफली टू सेल बेचने के लिए एंड अर्न सम प्रॉफिट और कुछ धन, कुछ लाभ कमाने के लिए। यानी एक पैसे से तो मैं अपनी ओल्ड ओल्ड मदर यानी बूढ़ी माँ के लिए खाना खरीदूँगा और एक पैसे से मूंगफली खरीदूँगा टू सेल उन्हें बेचकर अर्न सम प्रॉफिट कुछ लाभ कमा लूँगा। What will you do if I give you four paise? और तुम क्या करोगे यदि मैं आपको चार पैसे दूँ? विद्यासागर आस्क्ड, विद्यासागर जी ने कहा, यानी विद्यासागर जी उससे फिर कहते हैं यदि मैं आपको चार पैसे देता हूँ तो तुम क्या करोगे? पहले दो पैसे की कही थी, अब चार पैसे की कहते हैं। तो with two I will buy food for my old mother, तो वो कहता है दो से तो मैं अपनी माँ के लिए भोजन खरीद खरीदूँगा दो पैसे से। The boy replied, लड़के ने जवाब दिया, एंड विद अदर टू, और दूसरे के साथ दो पैसे के साथ, और I will buy groundnuts, मैं मूंगफली खरीदूँगा, टू सेल उन्हें बेचकर अर्न सम प्रॉफिट और कुछ लाभ कमा लूँगा। उसने फिर वही बात कही कि दो पैसे का मैं भोजन खरीद लूँगा, चार पैसे दोगे तो, और दो पैसे की मूंगफली खरीद लूँगा और उनसे बेचकर धन कमा लूँगा, कुछ लाभ कमा लूँगा। What if I give you six paise, यदि मैं आपको छः पैसे दूँ तो तुम क्या करोगे? विद्यासागर अगेन, विद्यासागर ने फिर से कहा ये बात कि छः पैसे दूँ तो क्या करोगे? The boy thought, लड़के ने सोचा, this man was only making fun of him, कि यह आदमी केवल उसके साथ मजाक कर रहा है, and not going to give him anything, और मुझे कुछ नहीं दे रहा है, यानी वो मुझे कुछ नहीं देगा और ये केवल मेरे साथ मजाक कर रहा है, ठीक है। तो सो इसलिए he said, उसने कहा, sir if you really want to give me, यदि आप मुझे वास्तव में कुछ देना चाहते हो, एनीथिंग कुछ भी, तो गिव मी जस्ट, तो मुझे अभी वन पैसे, एक पैसा दे दो, but do not make fun of my poverty, लेकिन मेरी गरीबी की मजाक मत उड़ाओ। वो कहता है सर अगर आप मुझे वास्तव में ही कुछ देना चाहते हो तो मुझे एक पैसा दे दो, लेकिन मेरी गरीबी का मजाक मत उड़ाओ प्लीज़, कृपया। तो Vidyasagar took out a a rupee coin from his pocket, Vidyasagar ji ने एक रुपये, एक रुपये का सिक्का निकाला फ्रॉम his pocket, अपनी जेब से, एंड गेव, और उसे दे दिया, इट टू द बॉय, लड़के को। The boy was shocked, लड़का हैरान था, बट लेकिन Vidyasagar proceed on his way without saying a word, और विद-, लेकिन विद्यासागर जी अपने रास्ते पर चलने लगे बिना कुछ शब्द कहे। The boy was very happy to get one rupee, जो लड़का था बहुत खुश हुआ, टू गेट वन रुपी, एक रुपया पाकर। ठीक है, यहाँ तक हमने पढ़ा दिया है, आपको यहाँ तक केयरफुली पढ़ना है, और अगला वाला हम नेक्स्ट जो बचा कुचा है ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ाएँगे आपको। आपको यहाँ तक बड़े ध्यान से पढ़ना है, ठीक है, यहाँ से पूरा।